शिंदे जी को किंग मेकर बनाने में किसकी भूमिका थी?
देखिए, किंग मेकर बनाने में भूमिका क्या थी ये तो नहीं मैं कहूँगा, पर मैं इतना जरूर कह सकता हूँ कि उनको मुख्यमंत्री बनाने में मैं कैटलिस्ट था, मैं किंग मेकर नहीं हूँ, मैं कैटलिस्ट हूँ। और शिंदे जी के मेरे पुराने रिश्ते हैं और जब मेरे ये ध्यान में आया कि जिस गठबंधन में ये लोग काम कर रहे हैं इसमें इनका दम घुट रहा है, क्योंकि जिंदगी भर भगवा ध्वज लेकर जो हिंदुत्व की बात करते हैं उनको सूडो सेक्युलर बात करनी पड़े, उन्हीं की सरकार में उनको टारगेट होना पड़े, उन्हीं की सरकार में उनके भरोसे दूसरी पार्टियां बड़ी हो, तो इससे एक प्रकार से एक बड़ा संकोच उनके मन में तैयार हो रहा था, उनकी स्पेस श्रिंक हो रही थी। तो इसलिए हमारी बातचीत हुई और उन्होंने कहा कि मैं नहीं रह सकता ऐसे गठबंधन में। तो हम लोगों ने तय किया और उसके बाद मेरा अपना मानना यह था कि जब इतना बड़ा निर्णय वो ले रहे हैं तो उनके कॉन्फिडेंस के लिए, उनके साथ के लोगों के कॉन्फिडेंस के लिए ये ज़रूरी है कि वो मुख्यमंत्री बने। तो मैंने स्वयं मेरी पार्टी में बात की, मेरी पार्टी ने कुछ समय लिया, उसके बाद मेरी पार्टी ने तुरंत एग्री नहीं किया, क्योंकि मेरी पार्टी ये मानती थी कि भाई अपने 113 लोग अपने साथ में हैं, इतनी बड़ी पार्टी है और सरकार चलानी है तो किस प्रकार से चलेगी। लेकिन I could convince my party और मेरे नेताओं ने इस बात की इजाज़त दी और उसके बाद शिंदे जी को हमने मुख्यमंत्री बनाया। इसमें ये बात ज़रूर है कि पार्टी में मेरी बात ये हुई थी कि मैं सरकार में नहीं जाऊंगा, मैं, अ, पार्टी को स्टेट में बढ़ाऊंगा और मैं अगले चुनाव की तैयारी करूंगा। किंतु हमारे नेताओं ने मुझे ये कहा कि सरकार चलानी है, आपका एक्सपीरियंस है, अपने लोग बहुत बड़े पैमाने पर है, ऐसे समय आप जैसा एक एक्सपीरियंस आदमी अगर सरकार में नहीं रहेगा तो सरकार चलाना मुश्किल जाएगा और अपने लोगों को भी अकोमोडेट नहीं किया जाएगा, तो हम ये मानते हैं कि आप जाइए। तो उस समय मेरी मानसिकता नहीं थी जाने की, क्योंकि मैं ऐसा मानता था कि लोग ये कहेंगे कि भाई ये व्यक्ति सत्ता के लिए कितना लालयित है कि मुख्यमंत्री रहा और उप मुख्यमंत्री बनने को तैयार होता है। किंतु हमारे नेताओं ने पब्लिकली ये कहा कि हम आदेश दे रहे हैं और जिस प्रकार से उस बात को हमारे, अ, गृह मंत्री जी ने और विशेष रूप से जिस प्रकार से प्रधानमंत्री जी ने उस बात को लोगों के सामने रखा, मैं ऐसा मानता हूं कि मेरे जैसे छोटे कार्यकर्ता का कद उन्होंने बढ़ाया। और शायद जो चीज़ें मुख्यमंत्री बनने के बाद भी मुझे सुनने को नहीं मिलती, वो अच्छी चीज़ें उप मुख्यमंत्री बनने के बाद उनके कारण मुझे लोगों का रिएक्शन भी उसी प्रकार का मिला। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये सरकार जो बनी, ये सरकार एक प्रोसेस से बनी और जिस प्रकार से उनको कुंठित किया गया उसके कारण बनी। तो मैं इसमें कैटलिस्ट था कि जो इस प्रोसेस को एक प्रकार से एक्सपीडाइट कर रहा था।
देवेंद्र जी, जब आप मुख्यमंत्री बने थे तो आपको एक तरीके से विकास का पोस्टर बॉय कहा गया, अब तक कहा जाता है। बहुत सारी विकास की योजनाएं अभी जिस पर हमने बात भी की वो सब लगभग आप ही के दिमाग की उपज थी और आप ही के दिल से निकलकर वो बातें आती थी और सामने आती थी। लेकिन अब जब विज्ञापन देना पड़ता है और लोकप्रियता को लेकर के ये दिखाई दे रहा है, जगह-जगह चर्चा में आ रहा है कि कौन ज्यादा लोकप्रिय है, शिंदे जी या आप, तो ये कंपटीशन कहाँ चल रहा है?
देखिए, ऐसा कोई कंपटीशन है नहीं। ऐसा है कि हर पार्टी में कम दिमाग के लोग होते हैं, कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं जो साइकोफंड्स होते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे ही किसी व्यक्ति ने ये हरकत की। पहली बात तो यह है कि इस सरकार के नेता शिंदे जी है, मुख्यमंत्री ही नेता होता है। अगर वो पॉपुलर है तो हमारी सरकार पॉपुलर है, तो इसमें मुझे दुख आने लगने का कोई सवाल नहीं है। एडवर्टीजमेंट जिस प्रकार से दी गई, मूर्खता थी। शिंदे जी ने खुद कहा, उन्होंने मुझे फोन किया, उन्होंने कहा यार मेरे यहाँ के लोगों ने गलती की है, ये मैं नहीं मानता हूँ, ये ठीक नहीं है। तो मेरे लिए तो उसी समय वो विषय समाप्त हो गया। हमारी पार्टी में थोड़ा आम कार्यकर्ताओं को तो गुस्सा आता ही है, थोड़ा गुस्सा था, लेकिन मेरे हिसाब से वो सारी चीज़ें खत्म हो गई।
तो उनको ये कहना पड़ा कि ये तो जय वीरू की जोड़ी है, इसमें जय कौन है और वीरू कौन है?
नहीं नहीं, वो तो छोड़ दीजिए, जय वीरू में कोई भेद थोड़ी होता है, कोई भेद नहीं है हमें,
हम्म। तो दोनों के बीच में अच्छे संबंध हैं और मिलकर काम कर रहे हैं।
एकदम अच्छे संबंध है, बिल्कुल ठीक, मिलकर ही करेंगे।